सबसे पहले जानते हैं कि बृहस्पति का नौकरी से आखिर क्या संबंध है। देखिए, बृहस्पति जो होता है ये वित्त यानी फाइनेंस, कानून यानी कि लॉ और सलाहकारिता यानी कि काउंसलिंग कंसल्टेंसी से संबंध रखता है। अगर हम नौकरी वाले पक्ष की बात कर रहे हैं तो बृहस्पति वित्त, कानून और सलाहकारिता से संबंध रखता है। बृहस्पति नौकरी के आय और व्यय को संतुलित करता है। बहुत खास बात है, कितना पैसा आएगा कितना पैसा जाएगा, इसमें जो बैलेंस पैदा होता है, आय और व्यय जो बैलेंस होता है, खर्चे का और आमदनी का मामला, ये बृहस्पति के हाथ में है। नौकरी हालांकि शनि से मिलती है। देखिए, नौकरी के पीछे जो ज्यादातर ग्रह होता है या ज्यादातर मामलों में जो ग्रह नौकरी दिलवाता है वो सैटर्न है यानी शनि है, लेकिन नौकरी की जो स्थिरता है और नौकरी की जो उन्नति है ये बृहस्पति से संबंध रखती है। नौकरी कितनी स्थिर होगी, नौकरी में कितनी उन्नति कर पाएंगे, इसके पीछे बृहस्पति होता है। अगर बृहस्पति कमजोर है और शनि अच्छा है तो क्या होगा? नौकरी मिल तो जाएगी लेकिन कम वेतन की नौकरी करनी पड़ेगी, कम सैलरी की नौकरी आप करेंगे, अपनी योग्यता अनुसार पैसे नहीं पाएंगे या बार बार आपको नौकरी में मुश्किल आएगी। कभी नौकरी छोड़ेंगे, कभी नौकरी पकड़ेंगे, कभी नौकरी में तनाव होगा। इस तरह की स्थितियां आपके साथ बार बार बनी रहेंगी। क्या करना चाहिए अगर बृहस्पति की वजह से नौकरी वाले पार्ट पे सपोर्ट नहीं मिल पा रहा है, बृहस्पति की वजह से नौकरी वाले मामलों में अगर सुविधा नहीं मिल पा रही है तो क्या करें? अगर बृहस्पति की वजह से नौकरी में बाधा आ रही हो तो हर बृहस्पतिवार को केले के पौधे की जड़ में जल डालें। केले का एक पौधा लगाएं और नियमित रूप से उसकी जड़ में अगर आप जल डालें तो बहुत अच्छा रहेगा। दूसरा काम करें, बृहस्पतिवार को चने की दाल का और केले का दान करें और ये उपाय नौ बृहस्पतिवार को करें। बृहस्पतिवार के दिन केले का और चने की दाल का दान करें। ये सप्ताह में एक दिन करना है और रोज सुबह उठ करके नहा करके केले के पौधे की जड़ में जल डालना है। ये आपको रोज करना है।
ये उपाय लगातार 9 बृहस्पतिवार तक करें। अगर बृहस्पति की वजह से नौकरी में प्रॉब्लम आ रही हो या नौकरी संबंधी मामलों में दिक्कतें आ रही हों तो ये दिक्कतें निश्चित रूप से दूर हो जाएंगी। अब जानते हैं कि बृहस्पति का विवाह के साथ विशेष संबंध क्या है। बृहस्पति और विवाह का विशेष संबंध क्या है, विशेष मामला क्या है? देखिए, हर स्त्री का विवाह और हर स्त्री का वैवाहिक जीवन ये बृहस्पति से ही देखा जाता है। हर स्त्री का विवाह, महिला का विवाह कब होगा, कैसा होगा, वैवाहिक जीवन में खुशियां रहेंगी या दुख रहेंगे, ये बात बृहस्पति से ही देखी जाती है। और पुरुष की कुंडली में ये देखा जाता है बृहस्पति से कि पुरुष की पत्नी कैसी होगी, पत्नी का स्वभाव अच्छा होगा, पत्नी सपोर्टिव होगी या पत्नी कलह कलेश करने वाली होगी या पत्नी उपद्रव करने वाली होगी, इसका विचार भी पुरुष की कुंडली में बृहस्पति से होता है। अगर बृहस्पति का संबंध सप्तम भाव से बन जाए, खासतौर से सातवें खाने में अगर बृहस्पति बैठ जाए तो विवाह होना बड़ा ही मुश्किल होता है। सप्तम भाव में बृहस्पति का पाया जाना किसी भी व्यक्ति को कितनी भी ऊंचाई पर पहुंचा दे, लेकिन विवाह के लिए हमेशा भयंकर मुश्किलें पैदा कर देता है। या तो शादी होती नहीं और या तो शादी चलती नहीं। अगर बृहस्पति किसी महिला का कमजोर हो जाए तो स्त्री का विवाह नहीं होता, और अगर हो जाए तो उसके वैवाहिक जीवन में, उसकी मैरिटल लाइफ में लगातार बाधाएं आनी शुरू हो जाती हैं, लगातार बाधाएं व्यक्ति को परेशान करती हैं। और अगर किसी पुरुष की कुंडली में बृहस्पति कमजोर हो तो पुरुष को ऐसी पत्नी मिल जाती है जो पत्नी समस्या का कारण बनती है, जिस पत्नी की वजह से जीवन में समस्या पैदा होती है। क्या उपाय करना चाहिए? अगर बृहस्पति की वजह से महिला हो आप या पुरुष हो और आपके जीवन में दिक्कतें आ रही हों तो क्या उपाय करेंगे? स्त्री को 11 बृहस्पतिवार का उपवास रखना चाहिए। जो महिला है वैसे तो लंबे समय तक रखना चाहिए, लेकिन कम से कम 11 बृहस्पतिवार का उपवास रखें और विष्णु सहस्त्र नाम का नित्य प्रातः एक पाठ करें तो बहुत ज्यादा अच्छा होगा।
पुरुष को एक सोने का छल्ला पहनना चाहिए और सुबह और शाम दोनों समय भगवान शिव की उपासना करनी चाहिए। सुबह और शाम दोनों समय अगर नमः शिवाय का जप करें तो बहुत ज्यादा शुभ होगा।